निश्चे IS के Current Affairs Class में आपका स्वागत है आज हम दहिंदू अफ़ार का एनलिसिस करेंगे 4 मई 2020 के दहिंदू निज़पेपर का डिसकस्शन और एनलिसिस इसमें कुछ important articles का हमने selection किया है चलिए स्टार्ट करते हैं African Swine Fever से related एक article आया है इस article में यह बात कहीं गई है कि भारत में सबसे पहला केस African Swine Fever का असम में रिपोर्ट किया गया है असम में सबसे पहला केस पाया गया है African Swine Fever एक बहुत ही गंभीर वाइरल बिमारी है जो कि घरेलू एवं जंगली सुवरों को प्रखावित करता है यह एक Trans Boundary Animal Disease है Trans Boundary का मतलब यह बहुत ही व्यापक रूप से अलग-अलग देशों में अलग-अलग प्रशेत्रों में फैल सकता है यह एक Trans Boundary पसुरों है जो की जिन्दा अथवा मृत सुवरों के द्वारा फैल सकता है और साथी साथ पौर्ट प्रोडक्स यानि की सुवर से प्राफ्ट जो उत्पाद है सुवर के मांज से उत्पाद प्राफ्टों से भी अफ्रन सकता है अभी तक African Swine Fever का कोई भी वैकिन यानि टीका का टीका को Approval नहीं मिला है अभी तक इसके संबंध में इसके रोगठाम के लिए किसी टीका का विकास नहीं हो पाया इसके अगर हम Outbreak की प्रपोड की बात करें तो पहले या 2007 से पहले भी अफ्रीका, योरोप और केरिबियाई छेत्रों में इसका प्रपोड देखा गया था वर्ष 2007 के बाद से योरोप एवं इसिया के कई देशों में इसका प्रपोड सुवरों के बीच में देखा गया है यह काफी संक्रामक रोग है, Highly Contagious है और Hemorrhagic भी है Hemorrhagic का तात्वर होता है रक्त स्रावी जिसमें की पसु के सरीर से रक्त का स्राव होता हो तो यह एक Highly Contagious Hemorrhagic यानि रक्त स्रावी वाइरल बिमारी है सुवरों के बीच में लेकिन यह मानव स्वास्त के लिए रिस्क लेंगे अभी तक यह Human Health के लिए एक रिस्क के तौर पर इसकी पहचान नहीं की गई है इसके Control Measures के अगर बात करें यानि कि इसके नियंतरन संबंधी उपायों की बात करें तो इसमें सामिल है Early Detection यानि कि रोग की प्रारंभी इस्थिती में ही पहचान Human Killing Human Killing सब्द अपने हाप में एक बड़ा Paradoxial सब्द लगता है अंतरद्वंदी सब्द लगता है कि एक तरफ हम Human की बात कर रहे हैं दूसरे तरफ किलिंग की बात कर रहे हैं लेकिन ऐसे परिश्थितियों में जब पसू रोग से संक्रमित हो जाते हैं और एक व्यापक रोग के ठलाव का कारण बन सकते हैं वैसे में उनका मानुविय तरीके से उनकी हत्या करना जिसमें कि उनके कैरकेसिस को यानि मृष शरीर को प्रोपर्ली डिस्पोई करना वो Human कीलिंग कहलाता है तो एक इसमें control major Human Killing भी है Human Killing यानि कि मानुविय तरीके से उनकी हत्या करना कलिंग करना उसको बोलते हैं तो वटमान में जो यह केस असम में रिपोर्ट हुआ है उसमें केंजर सरकार ने असम राजर सरकार को सुवरों के कलिंग की भी बात किये कलिंग करताथ पर human killing से ही है कि human killing यानि कि पस्वों का मानविये रूप से उनकी हत्या की जाए ताकि और अन्य पस्वों में इसका विस्तार इस रोग का फैलाव ना हो सके इसका अगला control मीजर है सर्विलांस यानि कि निग्रानी रखना यह देखना की किन छेत्रों में और किन कैम्स में किन मतलब इलाकों में और पस्वों कैम्स में इसका विस्तारिया खैलाव ज्यादा है और साथी साथ इस्ट्रिक्ट बायो सेफ्टी मीजर यानि कि इस्ट्रिक्ट बायो सुरच्छा उपायों को फार्मों पे यानि कि जहां पर सुवर फार्म है उनमें लागू करना अगर हम African Swine Fever Virus की बात करें तो African Swine Fever Virus या एक बड़ा दूई सूत्री DNA Virus होता है Double Stranded DNA Virus मतलब दूई सूत्री DNA Virus होता है तो या ध्यान रखना है African Swine Fever या एक Virus के कारण होता है और जैसा भी हम लोगों ने बात कि भारत में प्रथम केस African Swine Fever का यह असम में डिटेक्ट हुआ है तो यह आर्टिकल कई माइने में महतुकून है सबसे पहले तो कि आपसे प्रिलिम्स में पूछा जा सकता है सीधे तौर पर कि अफिकन स्वाइन फीबर क्या है यह किस जानबर को प्रभावित करता है और यह किस तरीके से फ्याल सकता है तो इ इसे अभी हम लोगों ने बात की किया एक एमरेजिक वाइरल डीजीज है यह रक्त स्रावी वाइरल बिमारी है और एक और इसमें प्रस्ण आप से यूमन हेल्थ से जोड़कर पूछा जा सकता है तो यह यूमन हेल्थ के लिए मानव स्वास्त के लिए एक जोखिन वर्तमा के छेत्र में आप इसका उपयोग कर सकते हैं कि किस प्रकार से पिग्री में पिग्री मत्यों सुवर पालन में चुनावतियां जो जो होती है या एनिमल हस्वेंडरी में एपिडेमिक का जो चुनावतिया ना एनिमल हस्वेंडरी सेक्टर में जो महामारियों की चुनावति एफ्रिकन स्वाइन कुईवर वाइरस के बारे में पूछा जा सकता है यह एक दुई सूतरी डियने वाइरस है तो इस जानकारी के साथ आप प्रिलिम्स और मेंस में इस आर्टिकल का उप्योग कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं एडिटोरियल पेज पर आए एक महतुकूर आर्टिकल का विस्तार से चर्चा करते हैं यह भारत के डिजी सर्विलांस सिस्टम के बारे में यह आर्टिकल है कि हमारा जो रोग निगरानी प्रनाली भारत में है उसकी स्थिती क्या है और उसे किस प्रकार से और मजबूत बनाने की रिबूट करने की आविस्कता है इसकी विस्तार से चर्चा करते हैं को मॉर्बिडिटी के कारण को मॉर्बिडिटी का अर्थ होता है सहरुगनता सहरुगनता मतलब अगर एक से जादा जानलेवा व्याधी या रोग किसी व्यक्ति में है तो उसकी उसके रोगनता की प्रत्यासा और अधिक बढ़ जाती है यानि रोगनता की स्थिति और अधिक होती है उसी को को मॉर्विडिटी बोलते हैं तो को मॉर्विडिटी के कारण कोविड-19 मामलों में जो मिर्त्यू का जोखिम है मिर्त्यू का रिस्क है वो बढ़ गया इन्हांस हो गया है भारत के पास हमें पता है कि एक यंग डेमोग्राफी है एक यंग पॉपुलेशन है विसुके और की तो लामि तो इसका हमें लाब मिलता है क्योंकि एक यंग पॉपुलेशन के पास इम्निटी का महामारियों से पृतिडरोध का जो उनकी छमता होती है यूवा जनसंख्य की वो अधीक होती है प्रतिरोधर चमता लेकिन यहां पर एक समस्या भी है कि हमारे जनसंख्या में हमारे मतलब युबाओं के बीच भी health outcomes जो हैं पूर हैं यानि कि स्वास्त मानुकों पर उनका परदर्शन उतना उत्साहजनक नहीं है चाहे हम nutrition की बात करें या फिर अगर हम दूसरे health parameters की बात करें आगे हम देखते हैं इस article में यह बताया गया है कि अभी पूरे स्वास्त तंत्र का focus COVID-19 कंट्रोल पे हैं ऐसी इस्थिती में OPD जैसे routine function hospitals में बहुत बुरी तरह से प्रभावित हैं यानि कि outpatient departments hospital में बहुत बुरे तरह से प्रभावित हैं पूरा स्वास्त तंत्र COVID-19 के नियं तो इस इस्थिती में जो normal health complications होते हैं जो स्वास चुनौतियां होती हैं पहले से लोग अगर किसी रोग से समस्या से ग्रस्त हैं तो उनके लिए यह समय और अधिक संकट का है खासकर गरीबों के लिए गरीबों के लिए इस तरीके से क्योंकि उनका सार्वजनिक अस्पताल तक कहुँच उनके लिए काफी कठिन होता है और अगर उन्हें कोई pre-existing health complication है case है तो उसके कारण उनकी स्वास इस्थिती और ज्यादा बुरी हो जाती है कई ऐसे भी भारत में medical conditions हैं जो की unidentified है unidentified का ताथ पर यह है कि उनकी पहचान नहीं की गई है कि किस विशिष्ट कार विकास या दवा के विकास में जितना कारे होना चाहिए था वो हो पाया है तो कई ऐसे adverse medical conditions अभी भी पहचान से परे हैं और लोग जो उन बिमारियों से ग्रसित हैं उनकी भी पहचान कुन रूप से नहीं की जा सकी है इसका बहुत अच्छा example tuberculosis है बहुत सारे लोग अभी TV निदान कारिक्रम के नेट से बाहर है या क्या दर्साता है या यह दर्साता है कि भारत में डीजी सर्विलान सिस्टम जो है रोग निगरानी तंत्र वह मजबूत नहीं है वह कहीं न कहीं कमजोड है जिसके कारण की कई medical conditions से ग्रसित लोग अभी भी unidentified है उनकी पहचान नह 2019 एक वैस्विक महामारी के रूप में पूरे विस्तु में अपना प्रभाव दिखा रहा है लेकिन भारत में और कई प्रकार के ऐसे मूख महामारियों का भी पहले से प्रभाव रहा है और आर्टिकल में इसी के उपर ध्यान केंदित कराने का प्रयास किया गया है सालेंट एपिडेमिक्स इसका ताथ पर वैसी महामारियों से है जिनके उपर ज्यादा एटेंशन या फोकस नहीं है ज्यादा चर्चा नहीं होती हिल्थ पॉलिसी में स्वास्थ नितियों में प्रंतु उनके कारण होने वाली मिर्थियों किसी अन्य रेकरगनाइजड महाम प्रंत प्रंत ऑफिवारीयों से कम नहीं है कई ऐसी बिमारिया है और नम्मर ऑफ इल्नेसिस ऐसे हैं जिसमें कि कोई भी निर्णायक कारण की पहचान आज तक नहीं हो पाई है कि कि पर्टिकूलर कॉजेज के कारण कारणों के चलते उन बिमारियों का मतलब विस्तार होता की गई है, अन्दिफ्रेंसियेटेड़ इल्नेस की बात की गई है, इसका तात्पर्ण होता है की एक साथ, एक से सिंटम वाले कई बिमारियों का हमें एक कॉमन नाम दे देते हैं, जैसे अगर हम रेस्पिरेट्री ट्रैक्ट इंट्रेक्षन की बात करें, जो स्वसंतंत्र है ह हमारा जो सोचन का मार्ग होता है तो उसमें AnkieSan इनी और इननत्रफियेटेड इंलेस्स से क्रण भारत में परती दिन कई लोगों की मिर्ट्यू होती है उधारन के तौर पर RTI यानि के respiratory tract infection के कारण भारत में प्रति दिन लगवव 900 लोगों की मिर्ट्यू होती है 900 पीपल इन इंडिया पर डे डाय डू टू respiratory tract infection related illnesses ट्यूबर पिलोक्सिस की अगर हम बात करें तो इससे लगववव 14 लोग भारत में प्रति दिन मिर्ट्यू उनकी हो जाती है अगर हम इसकी तुलना अन्य महामारियों के मिर्ट्यू दर से करें तो यह भी उनकी तुलना में कहीं कम नहीं है अगर हम उन बिमारियों को जैसे novel coronavirus disease को एक महामारी के तौर पर देखते हैं तो इन बिमारियों को भी हम एक epidemics के रूप में हमें देखना चाहिए और क्योंकि ऐसे बिमारियों के ज़्यादा तर विक्टिम गरीब लोग होते हैं उनकी पहुंच स्वास्थ तंत्र तक कम होती है relatively जैसा कि TB के case में हम सब जानते हैं कि इसे poor man's disease कहा जाता है एक गरीब व्रक्ति का रोग कहा जाता है तो इस प्रकार के भी epidemics पर हमें ध्यान देने की आवश्कता है गरीब लोग इसके विक्टिम इसलिये होते हैं क्योंकि उनकी immunity यानि शरीर की प्रतिरोधक छमता प्राकरती प्रतिरोधक छमता पहले से कम होती है वो malnutrition के भी कारण हो सकती है और immunization program यानि कि टीका करन कारे करोमों तक उनकी सीमिक पहुँच या अलप पहुँच के कारण भी हो सकती है तो victims के low immunity होने के कारण गरीब लोगों में इन प्रकार के silent epidemics का प्रभाव ज़्यादा देखा जाता है इस article में आगे बताया गया है कि large number of hospitalization के कारण large number of hospitalization होता है कई सारे लोगों की मिर्ति हो जाती है यह जैसा अभी हम लोगों ने चर्चा किया कि लगभग 1400 cases per day, 1400 deaths per day TB के कारण और RTI के कारण respiratory tract infection के कारण प्रति दिन 900 लोगों की भारत में मिर्ति होती है जो अपने आपने काफी बड़ा संख्या है तो ऐसी स्थिती में यह यह indicate करता है कि यह अगोसित silent epidemic है यानि इस प्रकार के undifferentiated disease यानि एक से दिखने वाले रोग जिसको कि हमें general class में categorized वर्गिकरित कर देते हैं उस प्रकार के रोग एक अगोसित silent यानि मूख महामारी के रूप में हमारे समाज में उपस्तित हैं परन्तु अगर एक पक्ष इसका देखे तो यह वैज्ञानी कनुसंधान का attention अभी भी यानि उनका घ्यान अपने तरफ अभी भी नहीं घीच पाए हैं इसका कारण क्या ह आर्टिकल में बताया गया है कि मीजी फर्मा कंपनियों के profit motive अप्रोच के कारण यह मतलब की ज्यादा attention इस प्रकार की महामारियों पर इस प्रकार के रोगों पर नहीं दिया जाता है फर्मसिटिकल कंपनी जो होती हैं दवा निर्माता कंपनियां उनका ज्यादा focus वैसे ब कारण रवये के कारण फार्मा कंपनीच को दवा कंपनीच का जो एक लाब कमाने का मोटीव है उसके कारण silent epidemics को परियाप अटेंशन नहीं मिल पाता दूसरा कारण आर्टिकल में यह भी बताया गया है कि सामान्य तोर पर जो स्वास्त सेवा छेतर है उसमें सरकार भी इन बिमारियों को उतनी प्रात्मिक्ता नहीं देते भारत और अन्य विकासिन देशों में भी यह देखा गया है कि सरकारों के द्वारा जो general health care system है सामान् प्रकार्टे silent epidemic जो मूप महमारियां है समाज में उपस्तित रहती हैं लंबे समय तक अभी कि अगर बात करें COVID-19 के टाइम पे अभी इस बिमारी में एक प्रकार से एक छत्र महत्र पूरे स्वास्त तंत्र के उपर इसका है यानि संपुन स्वास्त तंत्र का focus का केंद्र इस में कई अन्य जो lethal diseases हैं जिनके कारण की मिर्तियों हो सकती है संक्रामक बिमारिया हैं उनको उनके उपर से ध्यान हट सा गया है COVID-19 पर focus ज्यादा है इस परिस्थिती में यह जो pre-existing रोग हैं पहले से विदमान रोग हैं यह COVID-19 के साथ मिलकर और ज्यादा विनास्कारी पर कहा गया है कि अन्य इस प्रकार की भी व्यापक बिमारियों के comparative fatality rate यानि तुलनात्मक मिर्ट्यूदर की पहचान की जानी क्या विश्कता है इन्हें पहचानना हमें पढ़ेगा कि तुलनात्मक रोब से COVID-19 की तुलना में इन बिमारियों में मिर्ट्यूदर क्या है इन से ग्रस्त है उनका death risk COVID-19 के समय में और अधिक बढ़ जाता है उस संदर्ध में या आर्टिकल महत्रपूर्ण है इसे हम किस प्रकार से अपने परिक्षा से जोड़ कर देखेंगे तो यह समाज में स्वास्त की स्थिति से सीधे तोर पे जुगता है खासकर जो आपको poverty के का कारण स्वास्ट स्वावं तक पहुंच में अंतर आता है पूर और रिच में साधन युक्त में और साधन हीन में तो उसके संदर्ध शाद्ध पहुतścieयों कर्सकते हैं कि किस प्रकार से तक이 सीमित होने के कारण जो सुसुप्त महंमारियां समाज में है उनके भी उसके भी चलते कई लोगों की मिर्टिव फ्रति दिन होती है उसका कारण क्या है तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि उसका कारण भारत में कमजोर रोग निगरानी प्रणाली का होना है तो हमें एक मजबूत डिजी सर्विलांस सिस्टम अस्थापित करने क्या विश्कता है आप इससे सुसाइटी हिल्थ सेक्टर से जोड़के देख सकते हैं पूवर्टी और हिल्थ से जोड़के गरीबी और स्वास से जोड़के इसको देख सकते हैं अगर हम हिल्थ की ही बात करें अगर आपसे निवंद में हिल्थ सेक्टर से रिलेटेड अगर टॉपिक पूछा जाता है तो आप उसमें epidemics महामारियों के साथ साथ चिन्धित महामारियों के साथ सुसुक्त महामारियां silent यानि कि मूख महामारियों का भी चर्चा अगर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा पेपर 3 में अगर हम देखें तो एक परकार से यह human capital से जुड़ा हुआ है हमें की young population, young demographic की बात करते हैं हम इसे एक capital के रूप में देखते हैं परन्तु poor health outcome के कारण इसका advantage हमें नहीं मिल रहा है तो अगर हम हमें इस young human capital के potential को reap करना है उसका lab उठाना है तो इसके लिए हमें एक मजबूत स्वास्तंत की आविसकता है आप यहां पर इसे अर्थ व्यवस्था paper 3 के GS के सामान अध्यन के paper में अर्थ व्यवस्था को और मानफवास्त को जोड़कर इन जानकारियों का उल्ले कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं एक महतुपूर्ण article international relation को खासकर भारत के multilateral institutions के membership को लेकर एक important article है भारत BRICS का BRICS का एक सदस्य देश है तो इसको लेकर एक महतुपूर्ण article आया था कि BRICS देशों का COVID-19 को लेकर अभी क्या रुख है किस परकार से दूसरे देशों की सायता BRICS देश कर रहे हैं और उन्हें आगे किस परकार से इन efforts को और देशों तक स्वास्त सेवा medical missions चिकित्सा mission पहुँचा कर अपना मदद पहुँचाने की प्रयास कर रहे हैं अभी जैसा हमने देखा कि भारत की विश्वस नियता वैस्वी कस्तर पे एक बहुत ही तेजी से उभरते हुए pharmacy के रूप में हुई है मतलब rapidly emerging pharmacy of the world भारत ने hydroxy chloroquine के निर्याद को न केवल परूशी देश बलकि अन्य देशों को भी इसका निर्याद करने का निर्णा अप्रील महिने के प्रथम सप्ता में लिया था रूस, ब्राजील, इस्राइल और United States जैसे देश और साथी साथ परूसी देशों को भारत ने hydroxy chloroquine के निर्याद करने का फैसला लिया था इस फैसले के संदर्ण में अगर देखें तो यह एक समावेशी BRICS के नेत्री तुमें Pharma Alliance को स्थापित करने के मंच को तयार करता है Stage set for Forging and Inclusive BRICS Driven Pharma Alliance मतलब कि BRICS के नेत्री तुमें एक समावेशी Pharma Alliance Westwick अस्तर पर या छेत्री अस्तर पर की जा सकती है साथ ही वैकिन के प्रोडक्शन में यानि कि टीका के विकास में दवा के भी विकास में इस प्रकार के आपसी सहयोग को explore किया जा सकता है यह एक भारत के योगदान के संदर में एक विसलेशन इस आर्टिकल में दिया गया है चाइना के अगर रोल की बात करें योगदान की बात करें वर्टमान COVID-19 के कंटेक्स्ट में तो इसे वर्ट्सॉप आप दे वर्ट के भी रूप में जाना जाता है चाइना एक मेनुफेक्ट्रिंग हब है विनिर्मान का केंद्र है वैस्विक केंद्र है और अपने इस भूमिका को ध्यान में रखते हुए चाइना विस्व के कई देशों को आवस्यक मेडिकल सप्लाइज की कितसा सामगरी की आपूर्ति कर रहा है आर्टिकल में इसे चाइना का हिल्थ सिल्क रोड डॉक्ट्राइन यानि स्वास्थ सिल्क रोड निती के रूप में इसे बताया गया है इस निती के अंतरगत चाइना ना सिर्फ वेस्ट एसिया के देश जैसे इरान बलकि यूरोपिय देश इटली जैसे भी देशों तक स्वास्थ आवस्यक स्वास्थ सप्लाइज की आपूर्ति कर रहा है इरान और इटली जैसे देश जैसा हम जानते हैं कि कोरोना वाइरस महामारी से बहुत ही गंभी रूप से ग्रस्त है तो ऐसे में चाइना का एक ब्रिक्स सदस्थ से नाते इन देशों तक अपने सहायता को पहुँचाना सहयोग को पहुँचाना ब्रिक्स के वैस्विक महामारी नियंत्रब में भूमिका और योगदान को दर्साता है मेडिकल सप्लाइज की अगर हम बात करें ब्रिक्स के ही एक और सदस्थ की बात करते हैं रस्या की रस्या ने अपने डॉक्टर्स और वाइरोलोजिस्ट के टीम को मेडिकल मिसंस को विस्व के कई देशों में रस्या ने भेजा है इसका एक उधारन एक बहुत ही प्रसित फ्रॉम रस्या विट लव एर मिसंट है जो की इटली को भेजा गया था इन मेडिकल मिसंस के माज़म से रूस अन्य देशों को अभी कोविड-19 के रोख्थाम और नियंतन के लिए सेयोग पहुचा रहा है इसमें की डॉक्टर्स की टीम और वाइरोनौ्जिस्ट्स की टीम होती है साउथ अफरिका की अगर बात करें जो की ब्रिक्स का अफ्रीकी महादेव में एक बहुत महत्वपून सदस्रे है और वत्मान में यह हां अफ्रीकी संग अफरिकेन यूनियन का भी प्रमुख है रोटेटिंग हेड है साउथ अफ्रीका भी वत्मान में एक पैन अफ्रीकन रिस्पॉंस यानि कि अखिल अफ्रीकी कोविड-19 रिस्पॉंस के पॉलिसी फ्रेमिन में लगा हुआ है इंगेश्ट है और इस प्रकार से या अपने महादुरिप में कोरोना वाइरस के नियंतर में अपनी भूमी का निभा रहा है तो हम समझ सकते हैं कि किस प्रकार से ब्रिक्स सदस्य देश अपने अपने अस्तर पर COVID-19 के नियंतर में अपनी भूमी का निभा रहा है आर्टिकल में ब्राजिल के रिस्पॉंस को लेकर थोड़ी निरासा जताई गई है जिसमें कहा गया है कि इसे अपने रास्ते को और सही करने के आवस्कता है पोर्स करेक्शन के आवस्कता है ब्राजिल की सरकार ने को अगर हम छोड़ दें तो बाकी ब्रिक्स देशों में वैस्विक और छेत्री अस्तर पर अन्य देशों को COVID-19 के रुप्ताम के लिए काफी सयोग किया गया है आर्टिकल में जो सुझाओ दिये गया है आगे के उसके बारे में हम चर्चा करें कि ब्रिक्स को डब्लु एच यानि की विशु स्वास संगठन, यूरोप और नौर्थ अमेरिका जैसे छेत्रों के साथ अपने प्रियासों को और कॉडिनेट करना चाहिए उनके साथ साधा सहयोग करना चाहिए पहले से जी उपस्थित ब्रिक्स देशों के बीच में एक टियास्टर रिस्पांज मेकानिजम है पहले से उपस्थित है इसको रीक्टिवेट करने की आवस्किता पर बल दिया गया है इस आर्टिकल में, साथिया क्या गया है कि प्राकृतिक डिजास्टरस आपदाओं के लिए अलग से संसाधन इभं परिसंपतियों को इयर मार्क करने की आवस्केता है इयर मार्क मतलग उन्हें अलग से इन ही कार्यों के लिए हटा देने की आवस्केता है ताकि जब ऐसे प्राकृतिक आएं तो उसके लिए संसाधनों की समस्या नहों कमी ना पड़े आर्टिकल में संधाई इस्थिक ब्रिक्स बैंक जिसे की न्यू डेवलप्मेंट बैंक के भी नाम से जानते हैं उसकी भी महत्ता पर और भूमिका पर प्रकास डाला गया है बाद में अन्य सदस्दिसों को भी रासी एलोकेट की जाएगी आर्टिकल में यह कहा गया है कि इस प्रकार के ग्रूपिंग्स के लिए संभूहों के लिए एंडीवी का मॉडल एक टेंपलेट बन सकता है एक सहयोग मॉडल के रूप में इसे अन्य छेत्रों में भी और अन्य ग्रूपिंग्स में भी अपनाया जा सकता है इस प्रकार से यह ब्रिक्स के महत्तु के उपर प्रकास डालने वाला आर्टिकल है इसका सीधा संबन्थ आपके पेपर 2 से है इंटरनेशनल रिलेशन और मल्किलेटरल एजेंसी से है जिसमें किया भारत और ब्रिक्स के संबन्थ ब्रिक्स का एक व्यापक रूप से विश्व के उपर प्रभाव उसकी भूमिका और योगदान के बारे में चर्चा कर सकते हैं बिविन आयामो में जब हम ब्रिक्स की चर्चा करते हैं और इंडिया ब्रिक्स इंगेजमेंट की चर्चा करते हैं तो वहाँ पर पैंडेमिक कंट्रोल और पैंडेमिक कॉपरेशन यानि महामारी सहयोग में भी आप इन जानकारियों का उप्योग कर सकते हैं यह हमेशा ध्यान में रखना है कि उत्तर लिखते समय हमेशा objective point को वस्तुनिस्ट points को सामिल करना है और इस प्रकार के articles आपको वैसे points supply करते हैं वैसे points देते हैं तो यह आपको international relation के इंडिया ब्रिक्स छेतर से जुड़ा हुआ है और ब्रिक्स का वैस्वी कस्तर पर उसकी भूमी का महत्ता significance से जुड़ा हुआ है आगे बढ़ें एक महत्तुकून आर्टिकल सिख्षा छेतर से आया है सिख्षा छेतर में higher education में खास कर उच्छ सिख्षा छेतर में किस प्रकार से वर्तमान महामारी के दौर में चुनावतिया दिक्सित हुई है जो कि आने वाले समय में एक अलग सिख्षा निती की मांग की ओर इसारा करती है और इन चुनावतियों को देखते हुए focus area क्या होने चाहिए उसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करते है pandemic and higher education यह किसी भी आप महामारी के एक जनरल संदर में देख सकते हैं कि अभी हमें और ज्यादा innovative और ज्यादा digital एक सिख्षा परिस्थित्की की आविस्कता है मतलब एक digital education ecosystem की आविस्कता है परन्तु उसमें जो परंपरागत तरीके हैं learning के उसको भी blend करने का जोड़त है मतलब कि एक hybrid education model hybrid सिख्षा model विक्सित करने की आविस्कता पर यह article जोड़ देता है challenge की बात करें तो पर्थम चुनौती के रूप में यह बताया गया है कि ना तो विद्यार्टी और सिख्षक ही इस lockdown के लिए पहले से तयार थे और जो वास्तरिक मतलब जो scheduled plan था academic session का उसको अपने मूल सुरूप में जारी कर पाना बहुत कठिन हो गया है इसके लिए अब किन छेटरों के उपर हमें ध्यान देना पड़ेगा एक तरह से इसमें सुझाव समाधान बताये गया है कि semester को और degree courses को समय पर पूरा करने के लिए एक robust plan का विकास एक बहुत ही मजबूत योजना का विकास हमें करना पड़ेगा दूसरा इसमें सुझाव दिया गया है कि content की delivery के लिए यानि कि जो पथन पाथन सामगरी है उसकी delivery के लिए हमें take infrastructure विक्सित करना पड़ेगा बनाना पड़ेगा स्वयम जो की ministry of human resource and development का एक education portal है उस प्रकार के existing platform को भी मजबूत करने के आज़कता है जिसके माधियम से कि आप content delivery कर सकते हैं साथ ही नीजी छेत्र और startups को promote करने की जोरत है जिसके माधियम से personalized teacher learning platform यानि की व्यक्तिगत सिक्षन platforms के विकास का कारे किया जा सकता है इसमें एक तरीके से traditional और online method दोनों को मिला कर समाधान ढूनने की बात की गई है एक ऐसा model बिक्सित किया जाए जिसमें की traditional और online method दोनों सामिल हो दूसरी चुनावति इसमें बताई गई है कि कंपनियों के द्वारा वत्मान में job और internship के जो offers हैं उनको रद्ध कर दिया गया है क्योंकि कंपनिया भी घाटे में चल रही है उनके उत्पादन या उनका जो operation है बंध है तो इसके कारण उन्होंने जो भी job offers दिये या internship के offers दिये उनके द्वारा रद्ध कर दिया गया है तो यह एक चुनावती अभी के समय में है क्योंकि सिख्षा का रोजगार से सीधा संबन है अभी के समय में internship पाना भी खासकर junior students के लिए काफी जादा मुस्किल हो गया है तो इन चुनावतीयों को देखते हुए article में बताया गया है कि हमारे विश्विद्यालेओं और सकारों को नए project opportunities को विखित करने की आवस्वता है इन project opportunities में आप इन विद्याथियों को internship office दे सकते हैं आप इनके लिए part-time jobs की वेवस्था, रूदकार की वेवस्था कर सकते हैं यह सुझाव भी दिया गया है कि अधिक संख्या में incubation और innovation center अस्थापित किये जाएं विश्विद्यालेओं में ताकि छात्रों को उसमें innovation के लिए सामिल किया जा सके, उनको सहभागी बनाया जा सके अनुदान की बात की गई है, students के लिए fellowships की बात की गई है, जिससे की और जादा वो research undertake कर पाए अनुदान के माधिन से अपने projects को और startup ideas को आगे बढ़ा पाए साथ ही वैसे startups का यसे startups हैं जो की नए हैं, तो startups के लिए recruitment की capacity थोड़ी कम होती है अगर उन्होंने startups में job offers दिये हैं, तो वैसे job offers को विलंबित भी किया जा सकता है उसके लिए एक लचीली नीती बनाने की आवसकता है, ठीक है, तो flexible policy for different placements for startups ताकि जो job offers उन्होंने विलंबित कर दिये हैं, उसके लिए एक लचीली नीती बना दी जाए, ताकि बाद के समय में जब यह बड़ा महामारी का प्रभाव कम होने लगे, अच्विवस्था वापस अपनी पत्री पर आने लगे, तो उस समय उन रोजकार, उन job offers को वो पुन जाहूर तनाओ है, लोग अपने भविस्थ को लेकर अनिस्चित हैं, अनसर्टनिटी है, जिसके कारण की स्ट्रेस यानि तनाओ विक्सित होता है, आर्टिकल में सुझाओ दिया गया है कि विश्विद्यालेओं के द्वारा, कूर्स, क्यूरिकुलम और प्रसिक्षन के और टीचर्स, पेरेंट्स, और युनिवर्सिटीज, गवर्मेंट्स के बीच में आपसी कोलेबोरेशन के, आपसी कनवर्सेशन की भी बात की गई है, आगे बढ़ते हैं, एक और जो चुनावती बिक्सित हुई है कि अभी अनुसंधान के लिए डेडिकेटेट फंड की कम पर निवेश करने के लिए कंपनियों का रुजहान कम हो सकता है, साथी साथ नॉन कोविड रिसर्च के लिए भी कंपनियों का रुजहान कम हो सकता है, तो जो जो नॉन कोविड रिसर्च एरियाज हैं, उनको भी पर्याप्त फंड अभी के समय मुहया नहीं हो पा रहे हैं, जो कि एक अपने आप में बड़ी चुनोती है इसका समाधान यह बताया गया है कि सभी प्रकार के अनुसंधान के लिए प्रयाप्त, विद्धिय, सयोग, सुनिश्चित करना यह बहुत आवस्यक है अगर हम इस छेत्र में उच्छ सिछा को देखें या हम रोजगार को भी देखें तो दोनों के संदर में यह बहुत आवस्यक है इसमें एक बहुतर सुझाविया दिया गया है कि प्रस्तावित राष्टी यह रिसर्च फाउंडेशन राष्टी अनुसंधान फाउंडेशन के माध्यम से इन चुनावतियों को हम सुझा सकते हैं समाधान कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं अगली चुनावति को लेकर आटिकल में अगली चुनावति जो बताई गई है कि अभी विस्पिद्यालें हों या मतलब कि कंपनीज हों सबके उपर एक बहुत ही एकायक अविस्पिता आन पड़ी है दवाव आपड़ा है कि वो टेक इंफ्रस्ट्रक्चर में यानि कि तकनीकी धाचे के विकास एवं विस्तार में निवेश करें ऐसी परिस्थिती में क्या किया जा सकता है कई ऐसे निजी विस्विद्याले हैं जो नए हैं या चापिटल हेवी हैं चापिटल हेवी का अतार पर जिनके उपर पहले से कुण जी का दवाव है संसाधन की कमी है तो वह उपन सोर्स प्लेटफॉर्म का इस्तमाल कर सकते हैं कर सकते हैं अगली चुनोती बताई गई है कि अभिभावकों के भी समख्ष जो है वित्तिय कठिनाया आ गई है क्योंकि लोगों के नौक्रियों के उपर संकटाया है उनके वेतन में कटवती हुई है जहां पर कारे कर रहे थे आर्थिकति विधियां कम है जिसके कारण की खास अगया है साथ ही अभी के परिस्तिती में स्टूडेंट्स के लिए डिजिटल फैसिलिटी उपलब्द करवा पाना भी या एक चुनोती है वैसे अभी भावकों के लिए जिनके सामने की वित्तिय संकट है इसका समाधान बताया गया है कि नए छात्र वित्ति और रिन के पाई अनवरत जारी रहे अर्टिकल में कुछ सुझाओ भी बटाये गया है कि एक लॉंग टर्म में दिरभवदी में किस प्रकार से सिख्छा छेत्र खासकर उच्छे सिख्छन छेत्र को मजबूत किया जा सकता है पहले इसमें बताया गया है कि विस्विद्यालेओं के लि उसको रिलाक्स किया जाए पहला सजेशन ये दिया गया है दूसरा यह बताया गया है कि अंतर विस्यक अनुसंधान जो होता है इंटर डिसिप्लिनरी रिसर्च यानि कि अलग-अलग छेत्रों के बीच में जो रिसर्च होता है उसमें सहीयों को और ज़्यादा बढ़ावा किंडर की अस्ठापना की जाए बिजस्टर मैणेजमेंन्ट रिसर्च सेंटर बनाएं जाए आप्धा प्रबंधन के ऊपर course mandatory किया जाए अनिवार किया जाए विसल द्यालयों में ताकि छात्रों में, सिक्षकों में, इस प्रकार के आप्दा की इस्थिति में, सिक्षन प् विक्सित हो और इससे आपड़ा के नियंतर में सहयोग मिल पाए। इसमें एक महतुकून सुझाओ दिया गया है पब्लीक और प्राइबेट इन्वेस्टमेंट को और ज्यादा बढ़ावा देने का जो की ततकार अभी जो वर्टमान में एजुकेशनल क्रैसिस है जो सैक्षि संकत उत्पन हो गया है महामारी के कारण स्कूल और महाविद्याले बंद पड़े हैं इसको एक डिजिटल रूपांत्रन डिजिटल ट्रांस्फरमेशन देने के लिए और ज्यादा लोगों तक सिक्षन की पहुच बढ़ाने के लिए पब्लीक और प्राइबेट इन्वेस् सिक्षन और उसकी महत्ता खासकर हायर एजुकेशन उससे जुड़ा हुआ है इसमें आप यह भी देख सकते हैं कि सिक्षा का बदलता स्वरूप हम अभी ऑनलाइन एजुकेशन की बात कर रहे हैं हाइब्रीड पोर्सेस की बात कर रहे हैं तो उस बदलते स्वरूप का भी आप इसमें विसलेशन कर अपने उत्तर में उलेग कर सकते हैं एजुकेशन पॉलिसी के अगर संदर में देखें तो किन चुनावतियों के आलोग में क्या-क्या समाधान संभव हो सकते हैं यहां पर आपको बिंदुवार तरीके से बहुत अच्छा इस आर्टिकल में पताय हैं जो एजुकेशनल फसलेटीज का जो एसस है उसको कैसे जादा से जादा लोगों तक बढ़ाया जा सकता है उसके बारे में आप इसका उपयोग कर सकते हैं इसमें साथी साथ सिच्छा के छेत्र में निवेज की बात की गई है तो अर्फ विवस्ता से भी इसका संबंद ह कि हमारा कितना जो है economic resource शिच्छा के छेत्र में जाना चाहिए जो चुनाँतियां होती है और किस प्रकार से हमांधान कर सकते हैं इसका संबंद डिजास्टर management से भी है जैसे इसके suggestions में reflect होता है disaster management यह आपके paper 3 से जुड़ा हुआ एक भाग है disaster management में हाँ आप pandemic के दौरान होने वाले समस्याओं में educational crisis की भी चर्चा जरूर करेंगे उससे आपका उतर और बेहतर हो जाएगा और जैसा हम लोकों ने अभी देखा कि pandemic के कारण एक certain जो है research area के ऊपर focus होता है तो यह disaster management के भी संदर्व में बहुत important article है इसमें कुछ suggestions है इस प्रकार से आप सामान या धियन में इसका इस्तमान कर सकते हैं इसे की बात करें तो जब education की चर्चा हो तो उसमें crisis के दौरान के समय भी सिख्षा व्यवस्था अनवरत जारी रहे उससे जोड़कर आप इसको लिख सकते हैं pandemic और महामारी के समय में भी जो सिख्षन प्रक्रिया है उससे संबंधित content भी आप यहां से डाल सकते हैं आगे बढ़ते हैं एक अन्यमहत्पुन आर्टिकल को लेकर जिसमें की इस्पेन में इस्पेन की घटना का जिक्र किया गया है उसके माध्यम से बताया गया है कि अभी के टाइम पे किस प्रकार से cycling जैसे मतलब की alternative public movement facilities को बढ़ावा देने की बाद की जा रही है अभी public transportation जो सावजनी परिवहन विवस्था है वो दबाब में है बहुत जादा कही कि देशों में बंद पड़ी हुई है कोरोना वाइरस के वह के कारण संक्रमन के वह के कारण इसमें यह बताया गया है कि ट्रेन और बस्त के में और सुरचित भीरभार की अवस्था को रोकने के लिए कई देशों में bicycle का यानि cycle को प्रुत्साहित किया जा रहा है यह अपने अर्थ विवस्था को वापस पट्री पे लाने का प्रयास कर रहे हैं तो अभी पब्लिक ट्रांस्पोर्टेशन को अगर हम बढ़ावा देते हैं अगर उनको इंकरीज करते हैं तो वैसे में crowding हो सकती है और यह crowding अभी के अभी के टाइम पे unsafe है ज्यादा से ज्यादा समय बनाने चाहिए या फिर जो वर्तमान में और पहले से मवजूद cycle lens है उनको हमें चौड़ा करना चाहिए तो यह दो सुझाओ यहाँ पर दिये गए हैं इसमें एक महतुपून बात की गई है कि हमारा जो सहरी परिवेश है अर्बन इन्वार्मेंट है वो अधिक cycle friendly होना चाहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो public transport से cycle के तरफ transition करें उसके तरफ shift करें जिसका कि आपको प्रयावरन का भी लाव है इंधर में भी बच करने से डर रहे हैं विश्व में बहुत ऐसे ही बहुत कम ही सहर ऐसे बचे हैं जो कि और अधी car traffic को handle कर सकते हैं यानि कि ज्यादतर सहरों का जो traffic का एक saturation level है वो समाप्त हो चुका है अब अगर अत्यधिक वहाँ पर car traffic या public transportation को बढ़ावा दिया जाए तो वहाँ पर traffic की समस दिया गया है जहां पर की बहुत व्यापक रूप से cycle का इस्तमाल परिवहन के रूप में किया जा रहा है जाहे वो अपने workplace तक commute करने के लिए हो exercise के रूप में हो या फिर normal आप अपने कारे करने के लिए दैनिक कारे करने के लिए परिवहन का जो ब्योग करते हैं उसके अपने workplace तक आने जाने वाले लोग जो की cycle से daily आत्रा करते हैं workplace का रस्तल के अलावा भी वैसे लोगों की संख्या cyclist आधा हैं वैसे लोगों में daily commuters में आधे से अधिक cyclist है नेदर लेंड के अगर हम बात करें तो नेदर लेंड के पास cycle lens का एक vast network है तक पर यह है कि इन दे परिवहन प्रनाली विवस्था के रूप में काफी बढ़ावा दिया जा रहा है उत्साह दिया जा रहा है इसमें एक interesting term का इस्तमाल आटिकल में किया गया जो है tactical urbanism आप इसका urban policy planning में यानि कि सहरी नीती नियोजन में इस सब्द का इस्तमाल कर सकते हैं tactical urbanism का तात्परह होत सहर के विवस्था में हम बदलाव लाते हैं उसको और ज्यादा परियावरन friendly environment friendly बनाते हैं और ज्यादा पब्लिक friendly बनाते हैं उसे हम tactical urbanism होते हैं low post changes data technical जिसमें की टक्नीक सामील होता है और वह reversible होते हैं यानि कि आप उसको पुना अपने वास्तवी इस्तिती में वापस ल changes जो कि low cost हों कम लागत के हों उसे टैक्निकल अर्बनिजम कहा जाता है सुनियोजित नगरी विवस्था कहा जाता है cycle friendly approach की बात करें तो यह environment के लिए भी लागकारी है और इसका साथ में आर्थिक भी महत्व है तो इन दोनों महत्व को देखते हुए हमें अपने नगरी परिवहन विवस्था में cycling को एक विकल्प एक महत्वपन विकल्प के रूप में हम इसको समझ सकते हैं जोर के देख सकत इस आर्टिकल का महत्व आपके paper 1 से है paper 1 में समाज, urbanization, urbanization सहरी करन से आप इसको जोर कर बता सकते हैं कि सहरी करन में परिवहन की हम जब बात करते हैं, traffic load की बात करते हैं, vehicle density की बात करते हैं, वहन धनतु की बात करते हैं तो वैसे में cycle एक बहुत ही परियावरन, संगत, पर इस एक जांपल उधारन जो दिये गए हैं उनको भी आप code करके बता सकते हैं कि कैसे विस्व के अन्य देशों में best practices के रूप में इसका उपयोग किया जा रहा है, tactical urbanism की चर्चा कर सकते हैं, urbanization में, सहरी करन में कि हमें ऐसे समाधानों के ऐसे बदलाओ की जूरत है, जो तक transportation policy में परिवहन नीती में इन बुंदों का इस्तमाल कर सकते हैं, alternative means of transportation के रूप में, paper 3 में, अर्च विवस्था में भी इसका सम्मध आपको